Hi guys, this is Advocate Rukhsar Ahmed and welcome to my channel Learn Law. हमारी नॉर्मल जिंदगी के अंदर आपने भी ये चीज़ महसूस की होगी कि कोर्ट प्रोसीडिंग्स से पहले अक्सर लीगल नोटिसेस हम एक वकील अपने क्लाइंट को भेजता है। फ्रेंड्स, आमतौर पर लीगल टर्मिनोलॉजी के अंदर आपने एक शब्द जरूर सुना होगा, लीगल नोटिस। ये लीगल नोटिस क्या चीज़ होती है, इसकी लीगल वैलिडिटी क्या होती है, क्या इस नोटिस को कोर्ट के जरिए भेजा जाता है, क्या इसे वकील भेज सकते हैं या इसे पार्टी खुद भी, क्लाइंट खुद भी ड्राफ्ट करके भेज सकता है। ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिनको मुझे मेरे क्लाइंट ने मुझसे पूछा और मुझे लगा कि इसके ऊपर भी एक वीडियो, डिटेल्ड वीडियो बनाई जानी चाहिए। फ्रेंड, सबसे पहले समझते हैं कि लीगल नोटिस होता क्या है। लीगल नोटिस, जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है कि लीगल यानी कि कानूनी, नोटिस किसी को सूचना देना। कानूनी तौर पर अगर हम किसी भी चीज की किसी व्यक्ति को सूचना दे रहे हैं तो वो एक लीगल नोटिस के दायरे में आता है। बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जिनके अंदर किसी भी मुकदमे को शुरू करने से पहले लीगल नोटिस देने का प्रावधान है, यानी कि अगर आप किसी अपोजिट पार्टी के ऊपर कोई केस फाइल करना चाहते हैं तो कानून ये कहता है कि पहले आप उसको सूचित करेंगे, आप उसको लीगल नोटिस देंगे कि हम आपके ऊपर ये केस फाइल करने जा रहे हैं, अदरवाइज आप हमारे नोटिस के तहत जो हमने आपसे प्रेयर की है, डिमांड की है, उसको आप कंप्लाई करिए। आमतौर पर आपने देखा होगा कि चेक बाउंस के केसेस में सपोज किसी को दो लाख रुपए का चेक मिला, वो चेक बाउंस हो गया, तो यहाँ पर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की धारा 138 के तहत ये जरूरी है कि अपोजिट पार्टी को एक लीगल नोटिस सर्व किया जाए और उस लीगल नोटिस में पंद्रह दिन का उसे वक्त दिया जाए ताकि वो लीगल नोटिस प्राप्त करने के बाद पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपके या तो पैसे दे सके या उस लीगल नोटिस का वो जवाब दे सके। फ्रेंड्स, अगर चेक बाउंस के केस में लीगल नोटिस नहीं दिया गया है तो फिर जो केस कोर्ट के अंदर फाइल किया जाता है वो मेंटेनेबल ही नहीं है। इसी तरह से अगर आप किसी सरकारी अधिकारी के ऊपर केस करना चाहते हैं या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से जुड़े हुए किसी भी मैटर में आप केस करना चाहते हैं तो आपको भी section 80 of civil procedure code के तहत आपको एक 60 दिन का लीगल नोटिस अपोजिट पार्टी यानी कि गवर्नमेंट इदारे को देना मैंडेटरी है, जिसके बिना केस फाइल नहीं होता। हालांकि कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं जिसके अंदर 60 दिन का हमारे पास टाइम नहीं है और आ, परेशानी कुछ ऐसी है कि जिसके अंदर अगर 60 दिन तक वेट किया जाएगा तो शायद उसका मकसद ही खत्म हो जाए लीगल नोटिस का या मुकदमे का। तो ऐसी सिचुएशन में कुछ एक्सेप्शंस भी दिए गए हैं, लेकिन आम हालातों में सेक्शन 80 ऑफ सीपीसी का नोटिस देना मैंडेटरी है। इसी तरह से अगर किसी किन्हीं दो लोगों के बीच में प्रॉपर्टी की खरीद और फरोख्त का कोई मैटर है, सपोज किसी व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को बयाना दिया और वो रजिस्ट्री नहीं हो रही है या बयाना देने वाला पैसे नहीं दे रहा है, तो ऐसे मैटर के अंदर भी लीगल नोटिस देना जरूरी है, क्योंकि स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के तहत हमें लीगल नोटिस अगर नहीं दिया है तो मुकदमा आपका मेंटेनेबल नहीं है। फ्रेंड्स, ये तो वो मैटर्स मैंने आपको बताए हैं जिनके अंदर लीगल नोटिस देना मैंडेटरी है, लेकिन क्या हर मुकदमे के अंदर लीगल नोटिस दिया जाता है? यहाँ पर यह समझना जरूरी है कि बहुत सारे मुकदमे ऐसे हैं जिनके अंदर लीगल नोटिस को दिए बिना आप मुकदमा फाइल नहीं कर सकते, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे मुकदमे ऐसे हैं जिनमें लीगल नोटिस देना जरूरी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी एडवोकेट्स अपोजिट पार्टी को लीगल नोटिस देते हैं। फ्रेंड्स, अगर कोई कानूनी प्रावधान जरूरी नहीं है लीगल नोटिस देने का, उसके बावजूद भी अपोजिट पार्टी को अगर लीगल नोटिस दिया जा रहा है तो इसकी क्या कानूनी वैधता है, इसके ऊपर भी यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले समझने की बात यह है कि लीगल नोटिस देने के बाद का जो प्रोविजन है वो ये है कि कोर्ट के अंदर केस फाइल किया जाता है। कोर्ट में केस फाइल करना, उसकी ड्राफ्टिंग, वकीलों की फीस, कोर्ट में केस को लड़ना एक बड़ा एक्सपेंसिव अफेयर है, पैसे लगते हैं, वक्त भी लगता है। और लीगल नोटिस एक ऐसा प्रोसीजर है जिसके अंदर आप अपने एडवोकेट से कांटेक्ट करते हैं, एक एडवोकेट आपके फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को उसमें ड्राफ्ट करने के बाद जो अपोजिट पार्टी से आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो नीड है, जो प्रेयर है, वो उसमें लिखी जाती हैं, वो उसमें लिखी जाती हैं। और आमतौर पर यह देखा गया है, बहुत सारे मैटर्स में ऐसा देखा गया है कि बिना कोर्ट जाए सिर्फ लीगल नोटिस देने से भी काम बन जाता है और बहुत बड़े-बड़े काम बन जाते हैं और बहुत सारा वक्त और पैसा जो केस में खर्च होना था वो आपका खर्च नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, लीगल नोटिस देने से हमेशा फायदा होता है। फ्रेंड्स, लीगल नोटिस देने से अगर हमेशा फायदा नहीं होता है तो ये एक नुकसान का सौदा भी नहीं है। हमें लीगल नोटिस देना चाहिए ताकि अपोजिट पार्टी की इंटेंशन का पता लग सके। और आमतौर पर देखा गया है कि लीगल नोटिस देने से आपकी जो नीड है, जो नेसेसिटी है, वो भी फुलफिल हो जाती है। फ्रेंड, लीगल नोटिस के बारे में एक सवाल ये भी है कि लीगल नोटिस क्या वकील के थ्रू ही भेजना जरूरी है या उसे खुद भी ड्राफ्ट करके भेजा जा सकता है। फ्रेंड, सबसे पहले तो इस सवाल का सिंपल जवाब यह है कि लीगल नोटिस वकील के थ्रू भेजना मैंडेटरी नहीं है, एक आम इंसान खुद भी उसे ड्राफ्ट करके भेज सकता है। लेकिन यहाँ पर मैं अपने व्यूवर्स को ये बात बहुत सिंपल शब्दों में समझाना चाहूंगा कि क्योंकि एक वकील अपने सब्जेक्ट में माहिर होता है, उसने कानून की पढ़ाई पढ़ी होती है, उसे तमाम वो फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस कैसे ड्राफ्ट करने हैं, कैसे एक मोती की माला की तरह उनको पिरोना होता है लीगल नोटिस के अंदर, कोई चीज़ हम इस तरह से उसको ड्राफ्ट करते हैं ताकि उसमें पूरी कानून, सारे फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस और कोई ऐसी हम उसमें स्टेटमेंट ना ऑन रिकॉर्ड लिख दें जो खुद के खिलाफ चली जाए और दूसरा उसका फायदा उठा सके। इसीलिए कानून की सही समझ रखने वाले वकील के से ही आपको अपना लीगल नोटिस ड्राफ्ट करवाना चाहिए। वैसे आप खुद भी लीगल नोटिस को भेज सकते हैं। लीगल नोटिस को भेजने के क्या तरीके हैं, यहाँ पर ये भी बता देते हैं। सबसे पहले आज से कुछ साल पहले तक, 10-15 साल पहले तक भी लीगल नोटिस को भारतीय डाक के जरिए भेजा जाता था। फिर कुरियर आया तो कुरियर के जरिए भी आप भेज सकते हैं। स्पीड पोस्ट, रजिस्टर्ड पोस्ट आप कर सकते हैं। जो लोग ईमेल का यूज करते हैं, जैसे आजकल मल्टीनेशनल कंपनीज के एम्प्लॉयज हैं, एक दूसरे से ईमेल के थ्रू वो कॉरेस्पॉन्डेंस करते हैं, तो ईमेल के थ्रू भी अगर आपने किसी को लीगल नोटिस सर्व किया है तो वो भी एक वैलिड सर्विस मानी जाएगी। लीगल नोटिस को आप व्हाट्सएप के थ्रू पीडीएफ बनाकर भी भेज सकते हैं और आजकल टेक्स्ट मैसेजेस के थ्रू भी लीगल नोटिस को अपोजिट पार्टी के ऊपर सर्व किया जाता है। फ्रेंड, लीगल नोटिस अगर किसी व्यक्ति को भेजा गया है और वो उसको लेने से मना कर देता है तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसके ऊपर भी आज हम बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को लीगल नोटिस सर्व किया है और दूसरा व्यक्ति उसे लेने से मना कर देता है, सपोज वो उसमें उसका प्रेमाइसिस लॉक्ड है या उसने खुद डाकिया उस ही चिट्ठी के पीछे जो एनवलप जिसके अंदर हम लीगल नोटिस को कवर करके भेजते हैं उसी के पीछे एक एंडोर्समेंट कर देता है कि प्राप्तकर्ता ने लेने से मना कर दिया। अगर ये एंडोर्समेंट एनवलप के ऊपर डाकिया ने लिख दिया है तो इसका मतलब यह है कि जो हम लीगल नोटिस भेजना चाह रहे थे वो उसके ऊपर रिसीव हो गया, लेकिन क्योंकि उसने लेने से मना कर दिया अथवा हमारी जो लीगल कंपल्जन थी लीगल नोटिस भेजने की वो पूरी हो चुकी है। कल को कोर्ट के सामने हमारे ऊपर ये क्वेश्चन रेज नहीं किया जाएगा कि तुमने लीगल नोटिस नहीं भेजा था, हमने अपनी तरफ से ड्यूटी पूरी कर दी, अपोजिट पार्टी ने उसको लेने में इंटरेस्टेड नहीं था, इसलिए जो हमारी लीगल ज़रूरियात थी वो हमने पूरी कर दी। फ्रेंड, लीगल नोटिस से रिलेटेड ये जितने भी एक आम जिंदगी में सवाल और जवाब हैं मैंने इस वीडियो के माध्यम से कवर करने की कोशिश की है। इसके बावजूद भी अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जो लीगल नोटिस से रिलेटेड आप मुझसे पूछना चाहते हैं या किसी दूसरे ऐसे टॉपिक पर जिनके ऊपर मैं वीडियोस बना चुका हूं आप मुझसे जानना चाहते हैं, आप मुझे इनबॉक्स में लिखिए जिसका मैं आपको टाइमली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। लास्ट में मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.